Hi guys, welcome back to my channel Prayatna with Shalini. Guys, मैं हूं शालिनी और आज का वीडियो आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल होने वाला है। तो आज मैं आपको पुरानी साड़ियों से बने हुए कुछ अलग अलग तरह के लहंगे दिखाने वाली हूँ और ये सभी लहंगे मेरी दादी सास के हैं और इन लहंगों को वो नवरात्रि में गरबा करने के लिए पहनती हैं और नवरात्रि आने वाली है तो आप भी इस तरह के लहंगे अपनी पुरानी साड़ियों से बना सकते हैं। तो मैं यहाँ पे आपको पुरानी साड़ी से बने हुए 5 अलग अलग तरह के लहंगे दिखाऊंगी। तो यदि आपके पास भी इस तरह की हैवी एम्ब्रॉयडरी वाली साड़ी या फिर बांधनी साड़ियाँ रखी हैं तो आप भी इस तरह के लहंगे कम खर्चे में अपने घर पर ही बना सकते हैं, या फिर यदि आपको सिलाई नहीं आती है तो आप इस तरह के लहंगे बाहर से भी बनवा सकते हैं। और मैं आपको ये बता दूं कि ये जो लहंगे हैं ये मैंने नहीं बनाए हैं क्योंकि मेरी शादी के पहले ही दादी ने ये कहीं और से बनवा लिए थे। लेकिन इस तरह के काफी सारे लहंगे के मेकिंग के वीडियो मैंने आपके साथ शेयर किए हैं, तो यदि आपको देखना चाहते हैं तो उनकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। और लहंगे के साथ मैं आपको बताती जाऊंगी कि ये लहंगे किस तरह से बनाए गए हैं, तो इससे भी आपको लहंगे बनाने में काफी ज्यादा हेल्प मिलेगी। तो चलिए अब वीडियो स्टार्ट करते हैं।
सबसे पहले मैं आपको दिखा रही हूँ रेड कलर की बांधनी साड़ी से बना हुआ 6 कली का ये खूबसूरत सा lehenga. ये lehenga एक प्लेन बांधनी साड़ी में से बनाया गया है और इस बांधनी साड़ी में कोई भी बॉर्डर नहीं थी, तो आप देख सकते हैं कली के बीच में इसमें पतली सी लेस लगाई गई है और लहंगे के घेर में नीचे साइड 3 अलग अलग तरह की लेसेस लगाई गई हैं और सबसे नीचे शिमर का डबल कपड़ा लगाया गया है और हर कली के सेंटर में दो दो बूटे लगे हुए हैं। और साड़ी के साथ जो ब्लाउज़ था वही इस लहंगे पे भी चल जाता है, तो नीचे जो ग्रीन बॉर्डर लगाई है लहंगे में वही पीछे साइड में ब्लाउज़ में भी लगा दी। लेकिन ये ब्लाउज़ काफ़ी ज़्यादा पुराना हो गया था, तो lehenga बनाने के बाद थोड़ा सा कपड़ा बचा था साड़ी में से, तो मैंने एक और ब्लाउज़ बना दिया और इसके गले, कमर और आस्तीन पर ग्रीन कलर की लेस लगा दी और इसके साथ ऑफ वाइट कलर का दुपट्टा बनाया गया है। तो ये टिश्यू के फैब्रिक से बनाया है। तो इसमें आप देख सकते हैं कि सामने की तरफ जो पोर्शन आता है वहाँ पे गोटे से इस तरह से स्ट्राइप बनाई गई है और सामने की तरफ इसमें एक गोटे की लेस लगाई है और उसके ऊपर से ग्रीन कलर की लेस लगाई है और दूसरे किनारे पर केवल गोटे की लेस लगाई है और जो दोनों साइड सेल्वेज वाले किनारे हैं उस पर शिमर की बॉर्डर लगा के रेड कलर की बॉर्डर से फिनिशिंग दी गई है। तो इस तरह से लहंगे के लिए ये दुपट्टा पूरी तरह से कस्टमाइज़ किया गया है। और ये lehenga पहनने के बाद कैसा लगता है तो इसे मेरी दादी सास आपको पहन के दिखाएंगी। तो फिलहाल मेरी ननंद मानसी दी उनका मेकअप कर रही हैं।
तो अब यहाँ पे दादी का मेकअप हो गया है। उसके बाद इन्होंने lehenga पहन लिया है और अब हम इन्हें दुपट्टा पहना रहे हैं। तो थोड़ा सा लाइट मेकअप ही हमने किया है और जो हेयर स्टाइल है ये मैंने की है और मैं वीडियो शूट कर रही हूँ, इस वजह से मैं आपको दिख नहीं पा रही हूँ। तो अब यहाँ पे दादी पूरी तरह से तैयार हो गई हैं और ये बहुत ही अच्छा गरबा करती हैं, लेकिन मैं यहाँ पे सॉन्ग प्ले नहीं कर पा रही हूँ क्योंकि कॉपीराइट का इशू होता है। तो दोस्तों, यदि आप भी इस तरह का lehenga बनाना चाहते हैं तो आप भी अपनी पुरानी बांधनी साड़ी या फिर किसी और साड़ी से भी इस तरह का lehenga बना सकते हैं। यदि आप 6 कली का lehenga बनाना चाहते हैं तो मैंने एक वीडियो शेयर किया था जिसमें मैंने एक पुरानी साड़ी से 6 कली का lehenga बनाया था, तो उसे देखकर आप इस तरह का lehenga इजीली बना सकते हैं। उस वीडियो की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। अब ये है बांधनी साड़ी से बना हुआ दूसरा lehenga. तो ये साड़ी इस तरह से थी, इसमें ऑरेंज कलर ऊपर की साइड था जिस तरह से लहंगे में दिख रहा है, और नीचे साइड पर्पल कलर की बॉर्डर थी। और ये Pleated lehenga है, तो 2-2 इंच चौड़ी इसमें प्लीट डाली गई है और हर एक प्लीट पे लगभग 4 इंच नीचे तक सिलाई लगा दी गई है ताकि ये सेट रहे। और नीचे के साइड इसमें पर्पल कलर की बॉर्डर आई है जो कि साड़ी में पहले से थी, और इसमें 2 लेस अलग से लगाई गई है। तो एक तो जरी की कंगूरे वाली लेस है जो कि ऊपर की तरफ लगाई है और नीचे की तरफ रेड कलर की जरी की एम्ब्रॉयडरी वाली लेस लगाई गई है। और साड़ी के साथ ऑलरेडी जो ब्लाउज था उसमें भी ये दोनों लेस लगाई हैं। और साड़ी का जो पल्ला था उससे दुपट्टा बना दिया। तो आप देख सकते हैं कि इसमें जो कंगूरे वाली लेस है वो दुपट्टे के दोनों कॉर्नर पर लगाई है और बाकी चारों तरफ रेड कलर की लेस लगाई है। तो इस तरह से ये भी कंप्लीट lehenga बन गया है और ये बहुत ही प्यारा lehenga है और पूरी साड़ी का यूज़ बहुत अच्छी तरह से इसमें हो गया है। और यदि आप Pleated lehenga बनाना चाहते हैं तो इसका भी वीडियो मैंने आपके साथ शेयर किया है, उसकी लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो आप भी अपनी साड़ी से Pleated lehenga बना सकते हैं। अब यहाँ पे लहंगे के दुपट्टे को हमने थोड़ा सा राजस्थानी लुक में स्टाइल किया है। तो ये जो दादी हैं वो दादी सा बन गई हैं। तो आप अपनी साड़ी से इस तरह का lehenga भी बना सकते हैं। ये भी बेहद खूबसूरत lehenga है और बहुत ही कम समय में ये बन जाता है। अब मैं आपको दिखाती हूँ बांधनी साड़ी से बनाया हुआ तीसरा lehenga. तो यहाँ पे ये साटन की बांधनी साड़ी है और इससे अम्ब्रेला कट में lehenga बनाया गया है। साड़ी में ऊपर की तरफ येलो कलर था, नीचे की तरफ ग्रीन कलर था और अम्ब्रेला कट में शेप देने के कारण नीचे की तरफ इसमें जोड़ भी आया है। तो आप देख सकते हैं कि कॉर्नर पे इसमें जॉइंट लगाया गया है। इस लहंगे में अम्ब्रेला कट देने के कारण इसमें एक साइड जोड़ आया है, लेकिन यदि आप जोड़ नहीं देना चाहते हैं तब आप इसे प्लीटेड वाला बना सकते हैं या फिर कली वाला या गैदर्स वाला lehenga भी बना सकते हैं। इस साड़ी के साथ जो ब्लाउज़ पहले से था वही ब्लाउज़ इस लहंगे के साथ भी चल जाता है।
और ये सभी ब्लाउज़ चोली कट बनाए गए हैं क्योंकि मेरी दादी सिंपल ब्लाउज़ पहनती हैं। यदि आप कोई डिज़ाइनर ब्लाउज़ बनाना चाहते हैं तो आप इस तरह के लहंगों के साथ डिज़ाइनर ब्लाउज़ भी बना सकते हैं। ये जो लहंगा है ये काफ़ी ज़्यादा पुराना है, तो दादी के पास एक मिरर वर्क का दुपट्टा था, तो ये लहंगे के साथ काफ़ी अच्छा लग रहा था। तो फिर हमने इस लहंगे के साथ मिरर वर्क का दुपट्टा स्टाइल किया। तो यहाँ पे ये जो लहंगा और ब्लाउज़ है ये काफ़ी ज़्यादा प्लेन है, इसमें कोई वर्क या फिर लेस वगैरह नहीं लगी है। तो इस दुपट्टे के साथ ये काफ़ी अच्छा लगने लगा, थोड़ा सा हैवी लुक इसमें आ गया। और इसमें दादी बहुत ज़्यादा स्लिम लग रही है क्योंकि ये अम्ब्रेला कट में बना हुआ है और ये साटिन फैब्रिक है, इस वजह से भी इसमें थोड़ा सा स्लिम लुक आता है। तो यदि आप स्लिम दिखना चाहते हैं तो आप अम्ब्रेला कट में लहंगा बना सकते हैं। अब ये है यहाँ पे हैंड एम्ब्रॉयडरी वाली साड़ी से बना हुआ एक बहुत ही खूबसूरत सा लहंगा। जिस साड़ी से ये लहंगा बनाया गया है उसमें 2.5 मीटर का पल्ला था, जिसमें कि लखनवी एम्ब्रॉयडरी के साथ मिरर वर्क किया गया था। और उस 2.5 मीटर के पल्ले से ही यहाँ पे ये 12 कली का लहंगा बनाया गया है। तो यदि आप 12 कली का लहंगा बनाना चाहते हैं तो उसका भी वीडियो मैंने आपके साथ शेयर किया था, उसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। और लहंगे में नीचे की तरफ 4 अलग अलग बॉर्डर सेट की गई हैं और ब्लाउज़ की स्लीव्स पे भी एक बॉर्डर लगाई है और गले पे एक पतली सी बॉर्डर लगाई है। और इस लहंगे के साथ भी टिश्यू का दुपट्टा बनाया है। तो जो एम्ब्रॉयडरी साड़ी में की गई है वही एम्ब्रॉयडरी इसके दुपट्टे में भी की गई है। तो दुपट्टे में जो आगे का पोर्शन होता है वहाँ पे इसमें ज़्यादा एम्ब्रॉयडरी है और उसके बाद इसमें छोटे छोटे से बूटे बनाए हैं। और जो लेसेस लहंगे में लगाई हैं उन्हीं लेसेस से दुपट्टा भी डिज़ाइन किया गया है। दुपट्टे में दो तरफ एम्ब्रॉयडरी वाली लेस के साथ गोटा लगाया गया है और दो तरफ गोटे के साथ केवल पतली सी लेस लगाई गई है। तो इस लहंगे का जो कंप्लीट लुक है वो आप देख सकते हैं, कितना प्यारा ये लहंगा है और इसका ये जो कलर कॉम्बिनेशन है ये भी बहुत ही प्यारा है। तो यदि आपके पास भी इस तरह की हैवी एम्ब्रॉयडरी वाली साड़ियाँ रखी हैं तो आप भी उनसे इस तरह के लहंगे बना सकते हैं। अब मैं आपको दिखाती हूँ बांधनी साड़ी का एक और बहुत ही अच्छा रीयूज़। तो ये है बांधनी साड़ी से बना हुआ एक और लहंगा। और ये जो साड़ी थी वो आप देख सकते हैं जिस तरह का लहंगे में कलर आए हैं बिल्कुल उसी तरह से साड़ी थी। ऊपर में ये डार्क मस्टर्ड कलर था और नीचे ग्रीन कलर था और इसमें जो नीचे साइड बॉर्डर लगी है वो साड़ी में बॉर्डर लगी हुई थी। और ये जो ब्लाउज़ है ये साड़ी का ही ब्लाउज़ है, तो इसमें भी पतली पतली लेसेस लगाई गई हैं कमर पे, गले पे और आस्तीन पे। और इसका जो दुपट्टा है वो साड़ी का पल्ला था।
और पल्ला भी इस तरह से था कि बीच में ग्रीन था और इसके जो दोनों कॉर्नर है उसमें ये डार्क मस्टर्ड कलर था। तो इस तरह से दुपट्टे में दोनों किनारे पे मस्टर्ड कलर आ गया है। साड़ी के पल्ले में तीन तरफ पहले से ही लेस लगी थी और जहाँ से पल्ले को कट किया है वहाँ पे गोल्डन कलर की एक पतली बॉर्डर लगा दी है। तो इस तरह से इस लहंगे का फाइनल लुक आप देख सकते हैं, कितना प्यारा ये लहंगा लग रहा है। और इस लहंगे को बनाना बहुत ही आसान है। ये गैदर्स वाला लहंगा है तो इसको बनाने में ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होती है। तो यदि आप गैदर्स वाला लहंगा बनाना चाहते हैं तो इसका भी वीडियो मैंने आपके साथ शेयर किया है, वो भी मैंने साड़ी में से ही बनाया था। तो उसकी लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देती हूँ, तो वहाँ से देखकर आप इस तरह का लहंगा ईजिली बना सकेंगे। अब ये है मेरी दादी का बहुत ही ज़्यादा अच्छा लहंगा। ये मेरा फेवरेट लहंगा है, ये मुझे बहुत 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 ज़्यादा पसंद है। और इस लहंगे पे जो एम्ब्रॉयडरी है ये मेरी दादी सास ने ही की है और ये कच्छी एम्ब्रॉयडरी है, इसे सिंधी एम्ब्रॉयडरी भी कहते हैं। और ये एम्ब्रॉयडरी उन्होंने लहंगा बनाने के लिए ही की थी, तो ये साड़ी नहीं थी, ये लहंगा था। लेकिन यदि आपके पास इस तरह की एम्ब्रॉयडरी की साड़ी है तो आप चाहें तो उससे इस तरह का लहंगा बना सकते हैं, ये बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लगता है। और ये लहंगा सैटिन फैब्रिक से बना है और इसका ये ब्लाउज़ है, ब्लाउज़ के बैक पर भी सेम एम्ब्रॉयडरी की है। इसकी स्लीव्स पे भी एम्ब्रॉयडरी से बॉर्डर बनाई है। तो ये भी चोली कट ब्लाउज़ है। और ये लहंगा भी बहुत ज़्यादा पुराना है, लेकिन ये मुझे आज भी बहुत सुंदर लगता है। इसके साथ भी ये टिश्यू का दुपट्टा है और इसमें भी बिल्कुल लहंगे की तरह ही एम्ब्रॉयडरी की गई है। तो दुपट्टे का जो भाग सामने की तरफ आता है वहाँ पे कोने में इस तरह से एम्ब्रॉयडरी की गई है, बाकी दोनों किनारे पे इस तरह से एम्ब्रॉयडरी की गई है और किनारे पे चारों तरफ इसमें लेस भी लगाई गई है। और इसमें बीच बीच में स्क्वायर बूटे बनाए गए हैं। और यहाँ पे लहंगों में ज़्यादातर टिश्यू के दुपट्टे यूज़ किए गए हैं। तो हो सकता है कि उस समय टिश्यू का बहुत ज़्यादा फैशन होगा और आप जानते ही होंगे कि आज भी टिश्यू बहुत ज़्यादा फैशन में है। तो यदि आप लहंगे का दुपट्टा अलग से बनाना चाहें तो आप टिश्यू का फैब्रिक लेकर दुपट्टा अलग से बना सकते हैं।
तो गाइज, इन सभी लहंगों में से आपको सबसे अच्छा lehenga कौन सा लगा आप मुझे कमेंट्स में जरूर बताइएगा। और यदि आपको ये वीडियो पसंद आया है तो आप इसे लाइक कीजिएगा। चैनल को यदि अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप इसे सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, क्योंकि काफी अच्छे अच्छे वीडियो मैं आपके साथ शेयर करती रहती हूँ। और इससे पहले भी मैं आपके साथ काफी सारी पुरानी साड़ियों के रीयूज के वीडियो शेयर कर चुकी हूँ। कई सारी डिजाइनर ड्रेसेस की मेकिंग के वीडियो भी मैं आपके साथ शेयर कर चुकी हूँ। तो यदि अभी तक आपने वो नहीं देखे हैं तो आप मेरे पुराने वीडियो जरूर देखिएगा, आपको उनमें काफी कुछ सीखने को मिलेगा। तो गाइज, अब हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching, take care, bye bye.